हेलो दोस्तों, देखिए इस क्वेश्चन को तो बहुत ही आसानी से बना सकते हैं आप, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। यदि शांत जल में एक नाव की चाल 14 किलोमीटर प्रति घंटा और धारा की चाल 6 किलोमीटर प्रति घंटा, तो नाव द्वारा धारा की दिशा में अस्सी किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा, ये हमसे पूछ रहा है दोस्तों। सबसे पहले धारा इस साइड में और नाव भी इधर ही चल रहा है, तो नाव के भी जो है जो डायरेक्शन इधर है और धारा के भी डायरेक्शन इधर ही है। तो अगर धारा का स्पीड दे रखा है कितना है, छः किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है, और नाव का जो स्पीड है गति है वो दे रखा है चौदह किलोमीटर प्रति घंटा। तो अब बताइए दोस्तों कि दोनों का दिशा सेम है और 80 किलोमीटर कुल चलना है, तो इसका स्पीड और इसका स्पीड दोनों का स्पीड जुड़ जाएगा क्योंकि दोनों की डायरेक्शन सेम है। धारा का धारा का दिशा, धारा का डायरेक्शन और नाव का डायरेक्शन दोनों जुड़ जाएगा, तो दोनों की स्पीड जुड़ेगी। तो चौदह प्लस चौदह प्लस छः कितना हो जाएगा, बीस किलोमीटर पर आवर। तो ये टोटली ओवरऑल स्पीड हो जाएगा दोस्तों। और 80 किलोमीटर टोटल डिस्टेंस चलना है तो बीस बीस से भाग करेंगे अस्सी में तो कितना आ जाएगा, चार घंटा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, चार घंटा टोटल समय हमसे पूछ रहा था, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा दोस्तों, चार घंटा समय लगेगा। धन्यवाद।